अब देखें बच्चों कॉस्टन नूमर 126 कता है इंदा गीवेन सेलेक्टिव हाइड्रोजिनेशन विच कॉंबिनेशन इस करेक्ट और यहां पर बच्चों दिया हुआ है ही मिलियम विल्किनसन केटलिस्ट होता है इससे इसका नाम होता है रोडियम लिख देता हूं रहसी पी पी एच थ्री ट्राइफिनाइल फॉस्फिन बोलते है रोडियूं क्लॉराइड ठीक है ना ट्राइफिनाइल फॉस्फिन रोडियूं क्लॉराइड खैर मैं आपको बता रहा हूं इससे कोई दिकत नहीं है कुल मिलाकर बात यह कि रेट औफ हाइड्रोजिनेशन अगर आता है तो आप फर्स्ट तीनों क्वेशन सॉल कर बाएंगे क्या होता है इसमें समझते हैं बत्चों रेट जो हता है रेट वो इन्वर्शली प्रोपोर्शनल होता है क्राउडिंग और क्राउडिंग जितना ज़्यादा होगा उसमें बत्चों नमबर ऑफ अलफा एच भी उतना ही ज़्यादा होगा अब जिसे देखिए यहां पर इस वाले साइट में अलफा एच देखिए कितना है तीन दो पांच और दो साथ है यहां अलफा एच देखिए कितना है तीन और एक चार है तो बता ही क्राउडिंग ज़्यादा कहां पर है यहां पर तो क्राउडिं उपर वाले साइट में ही हाइडोजिनेशन कर दिया है और नीचे वारे मेंने ही किया है गलत है तो अपनेसे पूछा क्या इनकरेक्ट अंसर मिला क्या इनकरेक्ट तो बच्चों ये एक correct answer हो गया वही फंडा यहां लगा यह बच्चों इस side पर alpha h देखे कितना है 1 यहाँ alpha h देखे कितना है 3, 3, 6, 2, 8 alpha h कितना है बच्चों? 8 है alpha h कितना है? 8 है तो ऐसे इस्तितिम अब अब आप decide किजिए कि कहां का hydrogenation होना चाहिए तो यहां का होना चाहिए और यहां का नहीं होना चाहिए तो वैसे इस्तितिम बच्चों इसका correct answer क्या हो जाएगा? मतलब यह जो reaction है यह सही दिया हुआ है अपने से incorrect पूछा है, यह बाद ध्यानक ना है उसे इसकार से बच्चों यहां काम होगा, वहां पर crowding काम होगा वही पर hydrogenation fastly होगा तो यह सही है अब बच्चों जब भी conjugated alkin दिया हुआ हो जब भी conjugated alkin दिया हुआ हो और उसमें hydrogenation करना हो तो इसमें hydrogenation बच्चों resonance के बाद होता है मतलब इसमें बच्चों सब से पहले इस तरह से resonance करा लेंगे फिर यहां पर minus आएगा यहां पर plus आएगा और यह जो hydrogen होते है ना इसको हम लोग क्या करेंगे बच्चों हेट्रोलाइटिक मतलब एक बार इसके उपर attack और यहां से जो यह इधर गया बच्चों इसको इसके उपर attack करा देंगे तो ऐसा करने से क्या होगा आपको यहां पर CH3 और यहां पर CH3 यह प्रोड़क में देगा तो करने काम लोग यह भी सही है और यह root कब लागू होता है जब दिया गया alkene conjugation में हो ठीक है ना यह एक special case इस मान सकते हो आप इसको विशेश लोग से ध्यान रखना है तो D भी सही है तो D भी इस question का correct answer है मतलब option correct है इस question का correct answer तो बच्चों यह वाला हुआ A 127 127 में बच्चों यहां पर terminal carbon है terminal carbon में hydrogen जुरा हुआ है अब आपको पता है sodium amide क्या है बच्चों एक base है strong base तो यहां से क्या करेगा यह H plus remove कर देगा जैसे ही H plus remove करेगा तो क्या बनेगा देखे इस ring को मैं phenyl बोल देता है ना तो phenyl phenyl से बच्चों यहां पर है C triple bond C पर minus आ गया ठीक है ना पर minus आ गया बच्चों अब यह आ गया अब देखे यहां पर क्या दिया हुआ है इस तरह से एक ring दिया हुआ है और यहां पर बच्चों OTS यह जो OTS है इसको टोसाइलेट आयन बोलते है और यह बच्चों एक बहुत ही अच्छा living group होता है तो इसका एटेक हो जाएगा यहां पर और यह बच्चों हम से remove हो जाएगा जैसे remove होगा तो यहां से PHC triple bone C और फिर बच्चों इस से जोड़ जाएगा यह ring जोड़ गया PHC triple bone C और यह बच्चों नियो जोड़ गया तो यह हमारा बन गया A product यह ना एक प्रकार से SN2 reaction हो जाएगा यहां पर क्यों जहां पर attack करने जा रहा है वहाँ living group है two degree वाले में SN2 हो जाता है और attack करने वाला strong nucleophile है तो कुल मिलाकर यह reaction हो जाएगा चलो बहुत बड़ी आए बन गया बच्चो ए जो बना वो देखे अपने आप में एक अलकाइन है अब अलकाइन का reaction हम जब कराते हैं किसके साथ बर्च रिड़क्शन के साथ sodium liquid NH3 तो क्या हो जाता है partial hydrogenation होता है और यहाँ पर बनता है ट्रांस अलकीन क्या बनता है ट्रांस अलकीन तो बच्चों यहाँ पर फिनाईल एक तरप और इधर से यह cyclohexen बच्चों इस तरप बन जाएगा तिधर cyclohexen बना दिया और यह H और H लगा देजिए यह आपका B हो गया अब बच्चों यह ट्रांस है अब यह क्या है ट्रांस अलकीन बन गया अब ट्रांस अलकीन में बच्चों हमें sin addition करना है क्यों क्यों क्योंकि अगला जो रि दोड़ो फारॐ नगोगों अपर एषिद्ट और पर ए शिट्ट एक थरी मेंबर का इप-औक्शयाइड बनाता है भरेसिट्ट क्या बनाता है इप-ौक्षाइड बनाता यह इप-औक्साइड कई से बनेगा अ इपक्सायड कैसे बनेगा तो इपक्सायड तो बनेगा दो अप्सन में इपक्सायड बनाया हुआ है डी और सी तो बिल्कुल भी नहीं होगा अए लेकिन बच्छों एक सेस फॉर्म में है, बोले तो मीजो में है और एक रेस्मिक फॉर्म में है बच्चों तो हमें समझना होगा क्या बनेगा, देखे, ट्रांस पलस का सीन एडिशन, बताया था जब सेम टाइप का एडिशन हो तो मीजो और सेम टाइप का अडिशन नहीं हो तो रेस्मिक तो जो पहला प्रोड़क्ट बना हुवा है निबच्चो इसमे देखो आप यहां से प्लिएन ओप सिमेट्री है है न प्लिएन ओप सिमेट्री तो यह तो मीजो हो गया और मीजो नहीं तो मीजो टाइप अंसिमेट्रिकल वाले में मीजो टाइप बन जाता है अंसिमेट्रिकल वाले में बचों क्या है? मीजो टाइप बन जाता है तो इसको मीजो तो नहीं बोल सकते हम मीजो टाइप बोले अंसिमेट्रिकल वाले में मीजो टाइप लेकिन हाँ फंडा हुआ ही है सेम टाइप के एडिसन में सेम टाइप के एडिसन में या तो मीजो बनेगा या फिर मीजो टाइप बने मीजो इसलिए नहीं बोल रहे हैं कि दोनों तरफ देखे टर्मिनल डिफेरेंट था इलकिन इसलिए इसा हुआ है तो ट्रांस और सिन में रेसिमिक बनता है बच्चों और रेसिमिक में खास बात यह होता है कि जो जूड़नी वाले ग्रुप होते हैं ठीक है न वो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं तो देखे यहां पर यह बच्चों यहां पर देखे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन और हाइड्रोजन दोनों क्या है एक दूसरे के अपोजिट है तो यह आपको रेसिमिक फॉर्म में देख रहा है ठीक है न यह आपको रेसिमिक फॉर्म में देख रहा है और यह बच्चों आपको म खेर तो मैं समझता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा इस question का correct answer क्या होगा तो भी हो जाएगा